असल में हम लोग नेताओं को चुनते किस लिए हैं? सरकारें आखिर चुनते किस लिए हैं हम लोग? क्या हम लोग एक तरह से भ्रष्टाचार करवाने के लिए, या दंगा करवाने के लिए, या समाज को बांटने के लिए? असल में सरकारों का कर्तव्य क्या होता है? आप देखते हैं कि हमारे देश में आप लोकसभा सदस्य को चुनते हैं, विधानसभा सदस्य को चुनते हैं, आप लोग आप आपके स्थानीय नेताओं को भी चुनते हैं, जिनमें आप सरपंच हो गए, आप देखते हैं कि जनपद हो गए, या फिर आप देखते हैं जिला पंचायत हो गए, नगर पंचायत, नगर निगम, नगर पालिका। इनकी आखिर जरूरत क्यों पड़ी? अगर खुद आदमी अपने आप पर ही निर्भर है तो इन सब की जरूरत ही नहीं होनी चाहिए। वैसे ही पर पैसा बर्बाद होता है इन पर। और एक बात और, आप लोगों के दिमाग में कई लोगों के में ये डाउट रहता है कि आप टैक्स नहीं देते हैं, तो उस डाउट को आप लोग हमेशा के लिए ख़त्म कर दीजिए। आपके पैसे से भी ये सरकारें चलती हैं, नेता आपके पैसे से ही ऐश करते हैं, क्योंकि आप सभी लोग टैक्स देते हैं। अब आपके दिमाग में आएगा कि कैसे देते हैं। आपने कभी मोबाइल लिया है? अधिकतर लोग लेते हैं, मुझे नहीं लगता है कि कोई गरीब है तो उसके पास फ़ोन ना हो। इस समय मुझे लगता है हर किसी के पास फ़ोन होगा। तो उसमें आप लोगों ने देखा है टैक्स, उस पर भी इनडायरेक्ट टैक्स आप लोग देते हैं। चलिए खैर छोड़ दीजिए, कई लोग बोलेंगे कि गरीब कई लोग मिल जाएंगे जिनके पास मोबाइल नहीं है। साबुन तो आप लोग खरीदते होंगे कि साबुन ही नहीं खरीदे जाते हैं, तो उसमें आप देखते हैं कि टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स, उसके जरिए भी आप लोग देखते हैं। हर चीज़ में आप लोग टैक्स, टैक्स देते हैं। लेकिन इस समय महामारी में आप लोगों ने देखा है कि आप लोगों ने जिन्हें भी चुना है, जिन नेताओं को चुना है, वो आपको दर्शन भी नहीं दे रहे हैं, उनका पता भी नहीं है कि वो हैं या नहीं है। और कई आपके अगर आपके नेता हैं जिन्हें आप लोगों ने चुना है, तो अजब गजब से बयान भी दिए जा रहे हैं। कोई कह रहा है कि गोबर से भाग जाएगा, कोई कह रहा है गौमूत्र से भाग जाएगा, कोई कह रहा है हवन से भाग जाएगा। देखिए हवाई हवाई बातें बातें हैं और इस चक्कर में मत पड़िएगा। एक सबसे सीधी सी बात यह है ना कि हमारे यहाँ की जनसंख्या बहुत, मतलब आप बहुत से लोग आपको बड़े सीधे साधे मिल जाएंगे। अगर आज के दिन में कोई उनसे कह दे कि आपकी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाएगी, आप गोबर खा लीजिए, तो वो वो भी कर लेंगे।
तो इसीलिए आप देख रहे हैं कि कोई किसी तरह का बयानबाजी कर रहा है, लोगों की मदद करने की छोड़िए। अब आप सोच सकते हैं कि एक सोनू सूद अगर इतने लोगों की मदद कर सकता है तो क्या आपके विधायक हों, आपकी जो सरकार जिन्हें बनाया गया, आप लोगों ने चुना है, क्या वो नहीं कर सकते थे? मुझे लगता है कि इस आपदा में मुश्किल से बहुत लोगों को बचाया जा सकता था, लेकिन आपने देखा है कि किस तरह से मक्कारी आपके नेताओं ने दिखाई है। और खैर उन नेताओं की गलती मैं नहीं मानता हूं ज़्यादा, क्योंकि आपने वो इस तरह के नेताओं को चुना ही है। आप जिस तरह के नेताओं को चुनेंगे, बलात्कारी को चुनेंगे, डकैत को चुनेंगे, चोर को चुनेंगे, भ्रष्टाचारी को चुनेंगे, हत्यारे को चुनेंगे, तो उससे उम्मीद क्या रख सकते हैं आप लोग? खैर छोड़िए, आप लोग जीते रहिए, मरते रहिए, देते रहिए, सत्तर साल से जो कर रहे हैं वही करते रहिए। दुख होता है लेकिन कि जब मतलब आप सोचिए ऑक्सीजन से एक तरह से लोग मर रहे हैं, उस परिवार पर क्या बीतता होगा। हम लोग मूलभूत आवश्यकताएं, जो भी आवश्यकताएं उनकी पूर्ति भी नहीं कर पा रहे हैं। हम किस मतलब किस देश की बात कर रहे हैं, किस नए भारत की बात कर रहे हैं, किस विकास की बात कर रहे हैं। ये आर्टिकल लिखा गया है श्याम सरन द्वारा, और ये वो व्यक्ति हैं कि पूर्व विदेश सचिव भी रहे हैं और सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च से भी जुड़े हुए हैं। इन्होंने कई बातें ऐसी कही हैं जिन पर आपको भी ध्यान देना चाहिए। और आप लोग इस तरह के आर्टिकल अगर पढ़ते हैं तो आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब भी आपकी सोच विकसित करते हैं। और वैसे भी आप लोग देखते हैं कि ज्ञान बढ़ता रहता है समाज में। किसी को किसी भी बात में के बारे में मालूम है हो या नहीं किसी टॉपिक के, लेकिन वो बोलने से कभी नहीं चूकता है। वो अपने गुणा भाग लगा के कुछ ना कुछ उस टॉपिक पर बोलेगा जरूर। तो वहाँ भी आप लोग इस तरह की बातों को दे सकते हैं। दायित्व के निर्वहन से पीछे नहीं हटे सरकार, यानी कि अपने कर्तव्य से पीछे ना हटे सरकार। लेकिन आजकल तो आप देख रहे हैं कि कर्तव्य वो भूल ही गए हैं। भारत इस समय भीषण त्रासदी से गुजर रहा है, इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए। अगर शक है तो उन परिवारों की जगह अपने आप को रखिए जिनने अपने परिवार, बेटा बेटी या माँ बाप खोए हुए हैं, तो शायद अच्छा ज्ञान हो, अच्छे से ज्ञान हो। क्योंकि भारत की एक और प्रॉब्लम है हम, हम लोगों की कि हमें दूसरा को दूसरे का दुख केवल मजाक लगता है। जब वही दुख हमारे ऊपर बीतता है तब हमें मालूम चलता है अच्छा ऐसा भी है, हजारों लोगों की डेथ हो रही है। इसमें अपने आप को भी रख के देख लीजिए, आंखें खुल जाएंगी। कोविड महामारी से देश शवों के ढेर पर खड़ा हुआ है और आप देख रहे हैं कहीं गंगा में बहाए जा रहे हैं, किसी नदी में बहाए जा रहे हैं, और कहीं आप देख रहे हैं कि बालू में दबाए जा रहे हैं। अनगिनत परिवारों की दुनिया उजड़ गई है और इस महामारी ने यह बात भी उजागर कर दी कि हमारा देश किस तरह अपने नागरिकों को न्यूनतम बुनियादी सुविधाएं देने में विफल रहा है। यानी कि आप समझिए कि जो न्यूनतम ज़रूरतें हैं वो भी हम लोग उपलब्ध नहीं करवा पाए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि हम लोग दुनिया में कहाँ पहुँच चुके हैं। ये छोड़िए इनको। लोग स्वास्थ्य एवं जीने के अधिकार से वंचित रखे गए हैं। एक लोकतंत्र के तौर पर भारत अपने नागरिकों के लिए स्वाभिमान की जिंदगी सुनिश्चित करने में विफल साबित हुआ है और हालात इतनी खराब है कि मरने के बाद भी लोगों के शवों को उचित सम्मान नहीं मिल पा रहा है। यहाँ सोचिए, अगर मैं मानता हूँ कि भगवान अगर होते हैं तो आप इस जगह सोचिए अपने आप को कि वो लोग कहाँ गए जो धर्म के नाम पर बांटते रहते थे, लोगों को मारते रहते थे, धर्म की बाही बाही लूटते रहते थे। क्या भगवान उन्हें सजा नहीं देंगे? कि आप सोचिए कि एक मांस अगर कोई लिए मिल गया तो आपने लोगों को मार दिया और अब लोग मर रहे हैं, उन्हें अंतिम संस्कार भी नहीं किया जा पा रहा है। तो देखिए, कभी धर्म संकट में संकट में नहीं रहा है, ना देश संकट में रहा है। बस ये है कि आपको इसके नाम पर लड़ाकर वो अपनी वोट बैंक करते रहते हैं और वो आपको लड़ाते रहते हैं और आप लड़ते रहिए, परिवार के मेंबर खोते रहिए, क्या फर्क पड़ता है। इस गहरे संकट के दौर में देश के नागरिक भगवान भरोसे छोड़ दिए गए हैं। बस आपसी भाईचारे, नागरिक समाज की सहानुभूति और सामुदायिक स्तर पर हो रहे प्रयासों और कुछ लोगों के नेक कर्मों की बदौलत वे कोविड महामारी से जूझ रहे हैं। देश के संघीय ढांचे में पहले ही दरार पड़ गई थी और इस महामारी के दौर में दरार और चौड़ी हो गई है। आखिर आपदा प्रबंधन में राज्यों से समन्वय करने की जिम्मेदारी केंद्र सरकार की बनती है। जैसे ही केंद्र को लगा कि वह कोविड महामारी की दूसरी लहर से निपटने में विफल हो गया है, उसे तापाक से राज्यों पर दोषारोपण करना शुरू कर दिया है। इसमें एक और आप देखते होंगे कि जब कुछ अच्छा होता है हमारे देश में तो उसका श्रेय हर कोई लेने लगता है, हर पार्टियां उठाने लगती हैं। लेकिन आपने देखा है कुछ गलत होता है तो उसका श्रेय किसी और पर डाल दिया जाता है। ये आप लोग अपनी व्यक्तिगत जीवन में भी देखते होंगे। कोई समस्या खड़ी हुई उसके लिए नेहरू या फिर आप समझिए भीमराव अंबेडकर साहब हो, सरदार वल्लभ भाई पटेल हो, इन सब पर गांधी पर भी डाल दिया जाता है और आरोप प्रत्यारोप की हवा जोर जोर से बह रही है। केंद्र सरकार के एक वरिष्ठ मंत्री ने मौजूदा संकट से पल्ला झाड़ लिया और दावा कर डाला कि राज्य सरकारों को दूसरी लहर के प्रति पहले ही आगाह कर दिया गया था और पहली लहर में आपने देखा है कि कुछ ज़्यादा नुकसान नहीं उठाना पड़ा था। उसमें ये कहा जा रहा था कि सफलता पा ली गई है। तो उस समय आपने देखा है केंद्र सरकार ने किस तरह से उसकी वाहवाही लूटी और दूसरी लहर में आप देख रहे हैं कि अपने हाथ से मतलब छोड़ दिया, अपना पलड़ा साफ कर लिया, बोल दिया कि सरकारों के राज्य सरकारें जाने और उन्हें इसकी रोकथाम के आवश्यक उपाय करने के लिए कह दिया गया था। देखिए, पहली लहर से हम लोगों ने कुछ भी नहीं सीखा था, क्योंकि आपने देखा है अगर हम लोगों ने पहली गलती से सीखा होता तो हम लोग ऑक्सीजन के भंडार कर सकते थे, हम लोग स्वास्थ्य व्यवस्था की स्थिति एक तरह से सुधार सकते थे। कोरोना से पहले भी जो स्थिति हमारी थी वही कोरोना के बाद भी देखी गई। हजारों लोगों की डेथ इसलिए हो गई है कि उन्हें ऑक्सीजन, स्वास्थ्य व्यवस्थाएं समय पर नहीं मिल पाई है। और हालांकि प्रधानमंत्री Narendra Modi के उस कथन पर जिक्र करना किसी ने जरूरी नहीं समझा जो उन्होंने 28 जनवरी को विश्व आर्थिक मंच के सम्मेलन में कहा था कि प्रधानमंत्री के उस कथन का निहितार्थ यह था कि भारत कोविड महामारी को मात देने में सफल रहा और इससे निपटने में अब दुनिया का नेतृत्व करने के लिए तैयार है। पहली लहर जैसे ही कमजोर पड़ी थी, सभी नेताओं ने एक तरह से बाय बाय लूटनी शुरू की थी। इसका श्रेय लेने का होड़ लग चुका था उस समय। और उस समय आप सोचिए कि कई वैज्ञानिकों ने, कई स्वास्थ्य जो भी डॉक्टर्स हैं, उन्होंने पहले भी कहा था कि दूसरी लहर आएगी, लेकिन हम लोगों ने इन पर ध्यान भी नहीं दिया। भारत का वह दावा भी खोखला साबित हुआ उस जिसमें उसने कहा था कि वह दुनिया में गरीब से लेकर अमीर देशों को टीके मुहैया करा रहा है। और आपने देखा है कि अगर आप केंद्र सरकार की बुराई करते हैं, उसके बारे में कुछ करते हैं, कहते हैं, अपने नेताओं के बारे में कुछ कहते हैं, तो आपको जेल में डाल दिया जाता है। तो ये भी आप लोग इन्हें बुराई भी सुनना पसंद नहीं है। और ये आज की सरकारों की बात नहीं कर रहा हूँ, ये महामारी आई हुई है तो इस सरकार के आपको असली चरित्र चरित्र के बारे में मालूम चला है। इससे पहले जितनी भी सरकारें रही हैं, इंदिरा गांधी का आप लोगों ने समय देखा है, कांग्रेस का, उसमें भी आपने देखा है राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान अगर इंदिरा के खिलाफ कोई बोलता था तो उसे भी जेल में डाला जाता था। वही आजकल भी आप लोगों को देखने को मिल रहा है। नौबत यह आ गई है कि दुनिया का दवाखाना होने का दावा करने वाला भारत स्वयं दूसरे देशों से दवाएं और टीके मांग रहा है। और यहाँ तक कि हमारा जो भूटान है पड़ोसी, जो हमारा पश्च, जो आपका बांग्लादेश है, ये भी हमारी मदद कर रहे हैं। यहाँ से भी हमारे यहाँ वैक्सीन काफ़ी आ रही है, दवाएं आ रही हैं। देश के नागरिक लॉकडाउन के कारण अपने घरों में बंद हैं, लेकिन सरकार सेंट्रल विस्टा परियोजना को आवश्यक सेवा बताकर नैतिक नैतिकता से संबंध तोड़ रही है। ये एक तरह से आप कह सकते हैं कि सांसद संसद भवन है ये। देखिए, इसकी भी ज़रूरत थी, लेकिन इस समय किसकी ज़रूरत है ये मायने रखता है। अभी आपने देखा है कि किसी नेता ने कहा कि ये हमारा संसद भवन बहुत पुराना हो चुका है और हमें नए की ज़रूरत है, तो उन्हें एक बार ये भी सोच लेना चाहिए था कि हमारे हॉस्पिटल बहुत पुराने हो चुके हैं, अब नए हॉस्पिटलों की ज़रूरत है।
COVID-19 महामारी से जान गंवा चुके लोगों की जलती चिताओं के बीच नए संसद भवन और प्रधानमंत्री के भव्य आवास बनाने की परियोजना जारी रहने को एक विडंबना भी कहा जा सकता है। लोकतंत्र में जवाबदेही एक बुनियादी चीज है, लेकिन ऐसा लगता है कि सरकार को दूर तक इससे कोई लेना देना नहीं है। मैं इस बात की चर्चा पहले भी कर चुका हूं कि मौजूदा नेतृत्व किस तरह लोगों का ध्यान भटकाने में सफल रहा है। आप देखिए, कुछ एक काम करवा दीजिए, आधे से अधिक लोगों का ध्यान उसकी तरफ चला जाएगा और हम लोग फिर सब कुछ भूल कर एक तरह से उसी आग बंद के वोट देने लगेंगे। उसी का परिणाम हम लोग भुगत भी रहे हैं। आप सोचिए कि हमारे देश की सबसे आधारभूत जरूरत क्या रहती है? शिक्षा, स्वास्थ्य, नौकरी। लेकिन आप देखिए कि आज की सरकारों की हमारी इससे कोई, इनसे कोई लेना देना नहीं है। उनका धर्म, मंदिर, मस्जिद, ये सभी मुद्दे रहते हैं। और आप सोचिए कि जिस देश के मुद्दे अगर इस तरह के धार्मिक रहे, वो देश कभी ना तो आगे बढ़ सकता है, ना ही वहाँ के लोगों को स्वास्थ्य व्यवस्थाएं, शिक्षा बेहतर मिल सकती है। आप सोचिए कि अगर हमारे ही देश के अगर मुद्दे हो जाए शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, तो हर पार्टी आप देखिए नए नए विजन लेकर आएगी, लेकिन हम लोगों को भी ज़्यादा मतलब नहीं रहता है। यह कार्य सांप्रदायिक ध्रुवीकरण और राज्य सरकारों पर दोषारोपण करने से लेकर किसी बाहरी ताकत की साजिश बताने तक जैसे कई रूपों में हो रहा है। हालांकि देश जिस त्रासदी और संकट से जूझ रहा है, उसमें लोगों का ध्यान भटकाना असंभव है। चारों तरफ के हालात चीख चीख कर सच्चाई बता रहे हैं और अभी भी अगर आपकी आंखें नहीं खुली हुई हैं तो मैं बार बार बोल रहा हूं कि उस परिवार की जगह अपने आप को रख के देखिए जिसने अपना सदस्य खोया हुआ है। आपने कई तस्वीरें सामने देखी होगी, कितनी भयानक, मतलब दिल दहलाने वाली तस्वीरें देखी गई है। क्या सब कुछ नियंत्रण में होने का दावा कर और विदेशी खासकर पश्चिमी मीडिया में हो रही आलोचना का तुरंत जवाब देकर एक देश के तौर पर हम अपनी विफलता छुपा सकते हैं। ये वैसा ही है जैसे आप समझिए कि हम लोग किसी से झूठ बोल सकते हैं, हमारी गलती है फिर भी हम लोग उसे ना माने और हम लोग सफाई देते रहें, लेकिन हम अपने आप से झूठ नहीं बोल पाएंगे। या फिर हम सोचिए कि अपने अपने आप से मिलें ही ना कभी, अपने अंदर की मानवता, इंसानियत सब कुछ खत्म कर दे, तब जी सकते हैं। लेकिन हमें अपनी गलती का एहसास होना चाहिए और यही सरकारें भी कर रही हैं कि हम पूरी तरह से विफल रहे हैं दूसरी लहर से निपट पाने में। जब आपने देखा है कि कोई कुछ कहता है, इसकी आलोचना करता है इनमें, तो आप देखते हैं उस पर कुछ ना कुछ लगा दिया जाता है, उसकी आवाज़ को दबा दिया जाता है।
या फिर दे, फिर देश में सरकार के आलोचक दुनिया को नुक्ताचीनी करने का मौका दे रहे हैं और इसलिए उन्हें क्या नहीं रोका जाना चाहिए। इन बातों में उलझाकर भारत अपने हित नहीं साध सकता। हम अपनी कमजोरी स्वीकार कर ही दूर कर सकते हैं। वर्तमान परिस्थितियों में शासन व्यवस्था में कमियां पूरी कर तरह उजागर हो गई हैं और यह अब किसी भी से छुप नहीं सकती है। हमें इस बात से विचलित नहीं होना चाहिए कि विदेशी समाचार माध्यमों में भारत की कैसी तस्वीर पेश हो रही है, बल्कि हमारा सादा ध्यान अपनी हाला हताश जनता को राहत और सुविधाएं देने पर होना चाहिए। देश और सरकार की छवि सुधारने का काम तो बाद में भी चलता रहेगा। क्या होता है, कितने लोगों की डेथ होती है, क्या किस तरह हम लोग निपट पाएंगे, अभी कोई रणनीति दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रही है। कोरोना कितने और लोगों की जान लेगा ये भी नहीं कह सकते हम लोग। लेकिन इतना याद रखिए कि देखिए इसमें कल किसका नंबर हुई कह पाना मुश्किल है, लेकिन मैं इतना जानता हूं अपनी तरफ से जब भी इस समय का इतिहास लिखा जाएगा बहुत गालियां पड़ेंगी हम लोगों को, क्योंकि आप जानते हैं कि जो भी घटनाएं घट रही हैं इसका मूल्यांकन एक समय होगा आने वाले समय में। उस समय ये भी ध्यान में रखा जाएगा कि कौन सा, कौन से प्रधानमंत्री इस समय थे, कौन से लोग इस समय जी जिंदा बने हुए थे। आज में आप सोचिए कि आज हम में और एक मुर्दे में कोई फर्क नहीं बढ़ा हुआ है। एक आदमी मरता है, एक मुर्दा बनता है, तो वो उसमें क्या खासियत होती है? ना तो वो देख पाता है और ना ही बोल पाता है। वही हमारे अंदर भी बना हुआ है, ना तो हम बोल पा रहे हैं, सच बोल पा रहे हैं, और ना ही कुछ देख पा रहे हैं। मतलब वही है, हम जिंदा लाश बन के एक तरह से जी रहे हैं। आप लोगों ने इतिहास में पढ़ा होगा रानी लक्ष्मीबाई सिंधिया घराने के बारे में। आप समझते हैं कि उस समय सिंधिया ने अंग्रेजों का साथ देकर रानी लक्ष्मीबाई को भली मरवा दिया, अपना साम्राज्य बचा लिया। लेकिन आज आप लोग इतिहास की कोई बुक्स उठा के देखिए आप लोग, उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि सिंधिया गद्दार था, देशद्रोही था। समझ में आया? और आपने देखा है कि भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु अंग्रेजों के समय इन्हें कहा गया देशद्रोही, आतंकवादी, लेकिन आज के इतिहास में मूल्यांकन हो रहा है और किस तरह से हो रहा है आपके सामने है। हम लोग उनकी पूजा भी करते हैं, हम लोग उन्हें मानते भी हैं। तो आने वाले समय में हमारे भी कर्मों की एक तरह से जो भी रहा है इसका मूल्यांकन जरूर होगा। देखिए हमारी ज़िंदगी सौ साल, दो सौ साल, और आजकल तो भरोसा भी नहीं है, हो सकता है कल हमारा नंबर हो, कल किसी और का नंबर हो।
लेकिन जो हमारे बीच में कर्म रहे हैं, जो काम रहे हैं, ये जरूर चर्चा के विषय रहते हैं और इन्हीं की इन्हीं के कर्मों के कारण हमें इतिहास में जगह भी मिलती है। किस रूप में मिलती है ये भी जरूर बात है। और अब बात करते हैं किस खास बिंदुओं पर ध्यान देने की जरूरत है। ये तो हवाई हवाई बातें हो गई जो आपकी सरकारें और आपके नेता कर रहे हैं। सबसे पहले सरकार एक एवं प्रशासन को अपनी अति महत्वपूर्ण और स्वाभाविक जिम्मेदारियों के निर्वहन को सर्वोच्च प्राथमिकता देनी चाहिए। मैं बार-बार आप लोगों से कई बार बोल चुका हूं कि सोचिए आप लोग कि कोई सोनू सूद के पास सरकारी ना तो पद है, ना ही वो विधायक है, ना ही मंत्री है, ना ही प्रधानमंत्री है, ना ही सांसद है, ना ही किसी भी कोई भी नहीं है। अकेला व्यक्ति अगर इतने लोगों की मदद कर सकता है तो आपके नेता क्या नहीं कर सकते थे, लेकिन नहीं किया उन्होंने। ये सबूत पेश करते हैं अपने निकम्मेपन का। इनमें नागरिकों को सुरक्षा मुहैया कराना, उन्हें स्वास्थ्य एवं शिक्षा के अधिकार देना शामिल है। पिछले कुछ वर्षों के दौरान केंद्र और राज्य दोनों स्तर पर सरकार सरकारें इन दायित्व का निर्वहन करने में असफल रही हैं। आप सोचिए कि तभी हमारा देश आगे बढ़ सकता है। आप शिक्षा देंगे, वो व्यक्ति भी सशक्त होगा, वो परिवार भी सशक्त होगा, और आप सोचिए कि वो भी सशक्त होगा तो एक देश भी सशक्त होगा। आप सोचिए कि हम लोग रफेल खरीदते हैं, फ्रांस से हम लोगों ने रफेल खरीदे, हमारे देश में बाहरी पटाखे पटाखे फोड़े गए, तालियां बजाई गई। आप सोचिए अगर हमारी शिक्षा व्यवस्था अच्छी रही होती तो हम भी इस इससे अच्छे रफेल बना रहे होते, तब हम लोग खुशियां मनाते तो बेहतर रहता। और इसमें देखेंगे भारतीय अर्थव्यवस्था में निजी सुरक्षा और निजी शिक्षा और निजी स्वास्थ्य सेवाएं सेवा क्षेत्र सर्वाधिक तेजी से बढ़ रहे हैं और मुनाफा बटोर रहे हैं। और सरकार अपनी जिम्मेदारियों के तहत ये सेवाएं सुचारू रूप से लोगों को देने में विफल रही हैं। और मौजूदा हालात में इस इन क्षेत्रों को निजी क्षेत्र को थमाने के बजाय इन सेवाओं की आपूर्ति के ढांचे में सुधार की जरूरत आन पड़ी है। और याद रखिए, हम लोग इतने सशक्त नहीं हैं कि हम लोग निजीकरण का फायदा ले सकें। आप सभी लोगों को एक उदाहरण से आप लोग समझ सकते हैं। आप लोगों ने सरकारी बस के बारे का सफर भी किया होगा, आपने प्राइवेट बस का सफर भी किया होगा। आप देखते हैं कि सरकारी बस में कम खर्च लगता है, कम पैसे देने पड़ते हैं सफर के, और सरकारी बस में आप देखते हैं कि व्यवस्था कुछ खासी नहीं रहती है। लेकिन प्राइवेट जो बस होती है उसका किराया अधिक होता है, उसमें आप देखते हैं कि बहुत अच्छी सुविधाएं मिलती है। लेकिन हम में से अधिकतर लोग सरकारी बस से सफ़र करना पसंद करते हैं, क्योंकि हमारे पास इतनी आर्थिक स्थिति हमारी इतनी नहीं अच्छी कि हम लोग प्राइवेट बस का किराया दे पाएँ।
आप देखिए कि बहुत मतलब गरीबी किस तरह से हमारे देश में पसरी हुई है। वहां आप लोग निजीकरण का फायदा उठाना मुश्किल है। निजीकरण देखिए, निजी एक सिक्के के दो पहलू जिस तरह से होते हैं उसी तरह से फायदे भी है निजीकरण के, नुकसान है। लेकिन हमारे देश में फायदा उठाने की स्थिति में अभी हम लोग नहीं हैं। हमें सरकारी जो भी है व्यवस्थाएं, इन्हें अच्छा बनाना होगा। ये सेवाएं सार्वजनिक हित से जुड़ी हुई हैं और इसे सुनिश्चित करना सरकार का परम कर्तव्य है। जब सार्वजनिक हितों को प्राथमिकता दी जाती है तो परिणाम सकारात्मक होते हैं। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स और जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय ऐसे कुछ उदाहरण भी हैं जिन्होंने सार्वजनिक हितों को बढ़ावा देने में अहम भूमिका निभाई है। और दूसरी महत्वपूर्ण बात यह भी है कि निर्णय लेने की प्रक्रिया साक्ष्यों पर आधारित होनी चाहिए और इनके स्वतंत्र एवं आलोचनात्मक आकलन की भी गुंजाइश रखी जानी चाहिए। और याद रखिए, अगर हमें कुछ कमी है और सामने वाला बता रहा है तो हमें सुधार करना चाहिए, ऐसा नहीं कि उसे झुटला देना चाहिए, उसे हटा देना चाहिए। मुख्य नीतिगत निर्णय व्यापक और विश्वसनीय आंकड़ों पर आधारित होना चाहिए। तकनीक की मदद से आवश्यक आंकड़े जुटाना अब पूरी तरह संभव भी है और संभवतः तय करने के लिए सबसे पहले प्रा, प्रायोगिक परियोजनाएं सतर्कतापूर्वक तैयार की जानी चाहिए और जन जागरूकता पैदा करना परियोजना नियोजन का अवश्य हिस्सा होना चाहिए और भविष्य के लिए सबक लेने के लिए परियोजना के क्रियान्वयन के बाद स्वतंत्र आकलन की व्यवस्था होनी चाहिए। तीसरी अहम बात यह भी है कि भारत को एक ऐसी अर्थव्यवस्था नहीं तैयार करनी चाहिए जिसमें भारत और आर्थिक तंत्र का बेजा फायदा उठाने की खुली छूट होती है। उद्यमशीलता और निवेशकों को आकर्षित करने के लिए आवश्यक ढांचा तैयार करने की बेहद जरूरत है और नियंत्रण एवं नियमन स्थापित करने से पहले सरकार को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि इनके सफल एवं प्रभावी क्रियान्वयन के लिए इसके पास पर्याप्त तंत्र मौजूद हो। ऐसी नीतियां लागू करने लागू करने में विफल रहने से ही अर्थव्यवस्था में अवैध तरीके से आय अर्जित करने की बीमारी फैलती है। अगर रकम लोगों को अवैध तरीके से आसानी से मिल जाए तो कोई पूंजी लगाने और फिर आय अर्जित करने का जोखिम क्यों लेगा। भारत में व्यवस्था बीमारी की तरह फैली है और इसी का नतीजा है कि इस महामारी के बीच हमें ऑक्सीजन, अस्पतालों में बिस्तर और अति आवश्यक दवाओं की कमी से जूझना पड़ रहा है। अंत में ये भी ज्ञान, विशेषज्ञता और वृत्ति दक्षता का कोई दूसरा विकल्प नहीं है और हमें विशेषज्ञों की चेतावनी की अनदेखी कर एक भीषण गलती की है और आगे हमें गलती नहीं करनी चाहिए, हमें सीख ले लेनी चाहिए। और हम हमने एक ऐसा माहौल तैयार कर दिया है जिसमें पेशेवरों की भूमिका किसी एक राजनीतिक विचारधारा पर मुहर लगाने तक सीमित रह गई है। पंडित नेहरू ने जिस वैज्ञानिक धारणा की बात की थी उसे बढ़ावा देने के बजाय हमने इस इनकी राह में रुकावट पैदा कर दी है। नेहरू ने जिस सोच और बौद्धिक पूंजी तैयार करने में अहम भूमिका निभाई थी, हमारा देश अब भी उनसे लाभान्वित हो रहा है। हालांकि अगर हमने हमें इनमें नयापन नहीं लाया और समय के साथ इनमें मूल्य वर्धन नहीं किया तो वांछित लाभ नहीं मिल पाएगा। और आप समझिए कि पहले भी मैंने कई बार बोला है आप लोगों से कि कोरोना महामारी से आसानी से निपटा जा सकता था अगर सभी हमारे जो भी सिस्टम व्यवस्था बनी हुई है सभी ने अपने कर्तव्य निभाए होते। अभी आप देख रहे हैं कि गांव की तरफ काफ़ी अच्छे तरीके से फैल रहा हुआ है, तो आप सब समझ सकते हैं कि सरपंच की ज़रूरत यहाँ पड़ती है। लेकिन सरपंच क्या करता है आप भी बेहतर जानते हैं। और हमारे यहाँ की सरपंचों से लेकर आपके विधान, जो भी विधायक, मंत्री, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, दुनिया जानती है हालात। आज के अगर आप नेताओं की तुलना अगर आज़ादी के समय के नेताओं से कर रहे हैं तो ये एक आपकी भूल है। आपने पढ़ा होगा लाल बहादुर शास्त्री के बारे में कि जब वो प्रधानमंत्री की शपथ शपथ लेते हैं तो उनके पास फटी धोती थी। और आज आप लोग विधायक की छोड़िए, सरपंच को देख लीजिए। कहते हैं कि जब लाल बहादुर शास्त्री के घर वालों ने, उनके बच्चों ने एक काय कार की जिद की, कार खरीदने की, तो उन्होंने एक मतलब एक उधार कार ली, मतलब किसी कंपनी से। वो अपने जीते जी उस कार का जो भी बैलेंस था वो नहीं चुकता कर पाए। उनकी डेथ के बाद इंदिरा गांधी ने उनका कर्ज माफ किया। और आज की स्थिति, एक सरपंच बनता है वो फॉर्चूनर खड़ी कर लेता है, उसका भुगतान जनता को करना पड़ता है। और देखिए, हर आप सोचें कि फावड़ा चला के कोई मेहनत करके प्रधानमंत्री या फिर मुख्यमंत्री या आपके कोई विधायक सरपंच इतना अच्छे से रह रहे हैं, तो ये आपकी भूल है। वो कोई मेहनत का काम नहीं करते हैं कि कोई बैलगाड़ी खींच रहे हैं, कोई और काम कर रहे हैं। आपके ही टैक्स के द्वारा आपके ही पैसे की बात है। अभी अच्छा किसी ने लिखा हुआ था कि वो फ्री वैक्सीन होनी चाहिए, क्योंकि इसके अपनी जेब से किसी भी नेता का पैसा नहीं जा रहा है इसमें। इसमें आप समझ सकते हैं कि जनता का ही टैक्स है, जनता के ही पैसे की बात है। लेकिन मेरा भी मानना है कि देखिए, वैक्सीन उन लोगों को तो या तो इतना रेट कम होना चाहिए कि हर व्यक्ति उसे लगवा सके, और जो जिसकी आर्थिक स्थिति बिल्कुल ख़राब है उन्हें फ्री में मिलनी चाहिए। और जो मैं कहता हूँ कि जो इसका भुगतान कर सकते हैं उनके लिए भुगतान करना चाहिए उन्हें, इससे ज़्यादा फर्क भी नहीं पड़ेगा और आराम से सब कुछ हो जाएगा। खैर छोड़िए, गलती करते रहिए और दोहरा दोहराते रहिए, उसका भुगतान भी करते रहिए। कितने परिवारों को उजड़ गए, कितने परिवार एक तरह से क्या स्थिति बनी हुई है। फिर भी आप देखिए फेसबुक या व्हाट्सएप, इस दुनिया में जाइए आप लोग यूनिवर्सिटी में, अभी भी आपको दिमाग से बैल मिल ही जाएंगे। इस तरह के शब्द लिखे जाते हैं कि मतलब आप समझ सकते हैं कि कोई तर्क भी नहीं होता है उनके पास, फिर भी अपनी बातों मनवाने के लिए किसी भी हद तक जाते रहते हैं।
खैर कुछ बोल भी नहीं सकते हैं। आप भी अपना काम करिए जिसमें आपको खुशी है, और सरकारें भी अच्छा काम कर रही हैं आपके हिसाब से। चलिए अभी ख्याल रखिए अपना, अपना परिवार का, क्योंकि बहुत बुरी स्थिति बनी हुई है और इसे शायद हम लोग आप लोग नहीं यहाँ बैठ के समझ सकते हैं। वो वही परिवार समझ सकता है जिसने अपना परिवार का कोई मेंबर खोया हो, जो ऑक्सीजन के लिए भटका हो, जो बेड व्यवस्था ना मिलने के कारण जिसके परिवार के किसी मेंबर ने दम तोड़ा हो, वो इस महामारी की कीमत समझ सकता है। और हम आपके लिए तो बस अंधभक्ति, गुलामी करना यही सब है। खैर लगे रहिए, अपना काम करिए, ठीक है।